हलो आज है 13 सप्टेमबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे विप्रो के बारे में देखे 665 रुपए के आसपाश शेयर ट्रेट कर रहा है और अभी भी एक बड़ी रफ्तार आने के बावजूद भी ये शेयर तूटने को तयार नहीं है मार्केट उपर नीचे होता है लेकिन विप्रो का शेयर जो है वो टूटने को तयार नहीं है बलके वो अपने एक प्राइस को श्टिक रहता है जब मारCTV गिरता है और जब मार्केट तीजी में होता है तब तो भायाTeam देखने को मिल जाती है यहांपर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि विप्रो लिमिटेट के शेयर में खरीदारी करने का क्या ये सही मौका है की नहीं और जिन लोगों ने और लरीड यहां पर खरीदारी करके रखी है उनको क्या करना चाहिए वीडियो को शुरू करो से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियो से है जो आपको काफी जादा हेल्प करेंगे तो बात करते हैं विप्रो की 665 रुपए का शेयर है और पिछले एक महिने में अगर देखे तो एक महिने में 8.5% का ग्रोथ आया है आप देखें बढ़िया रफ्तार है हलाकि 665 रुपए तक भी पहुंचा था शेयर लेकिन एक दिन में मुलब दो दिन में गिरावट आई लेकिन फिर से तेजी की तरफ दोड़ना शुरू कर चुका है ये एक साल में देखें तो एक साल में 127-128% का ग्रोथ है और जब भी ये शेयर टूटा है लेकिन एसने की गिरावट नहीं आई डेफिनिटली गिरावट आई थी थोड़ी बहुत लेकिन जब भी तूटा है उससे ज़्यादा का बाउंस बेकाया है जब भी तूटा है उससे ज़्यादा का बाउंस बेक दिखाया और ये strength है इस company की और ये company जानी जाती है वहिया अपने bonus देने की वज़े से split होकर जादा से जादा shares देने की वज़े से अगर अगर विप्रो का share अब तक नहीं कभी split हुआ होता नहीं कभी इसने bonus दिया होता है तो आज इसकी एक share की किमत 16-17 करोड रुपे होती MRF से कई जादा बड़ी हम MRF को कहा दें इसलिए MRF का share आपको महंगा लग रहा है लेकिन विप्रो विप्रो ने भईया लोगों का कई जादा कई जादा गुना पैसा बना कर दिया है और ये खुबसूरती होती है ऐसे shares की और long term के लिए share में बने रहने की यहाँ पर देखे large cap share है 3,65,000 करोड के असपास का इसका market cap है NSE में देखे तो 35,00,000 के राउंड का इसका volume trade है share holding की में बात की 73.02% की holding promoter के पास है 9.83% की holding 1.90% की holding mutual fund 3.75% की holding insurance company के पास है देखे डिविडेंट कोई खास भी नहीं करता है ये मुश्किल से आपको एक रुपे पर share का डिविडेंट मिलेगा वो भी सालाना लेकिन जो यहाँ पर बहतर चीज़ है वो यही है कि bonus और split यह हर बार हुआ है यहाँ पर और इसी से सबसे लादा लोग को फाइदा भी हुआ है Vipro की जो latest update है वो यही कहते कि 18 महीने बाद work from home खतम हो चुका है और Vipro के जो employees है वो offices में आना शुरू हो चुके है Monday से offices इनके start हो चुके है और कह सकते हैं कि वही आप Vipro शुरू हो चुका है या आप कह सकते हो Vipro के बारे में अगर हम देखे तो according to money control user 83% लोग खरीदने की सला दे रहे 8% लोग बेशने की बात के रहे 9% लोग यहाँ पर hold करने की नसे दे रहे और targets अभी भी देखा जाए तो 670-675 के आज़ पास के हैं और मेरे हिसाब से शायद और बड़े targets आपको future में देखने को यहाँ पर मिल सकते हैं विपरो के बारे में अगर हम यहाँ पर एक और चीज़ देखने हैं तो company के revenue definitely increase है हला कि उतने ज़्यादा नहीं है लेकिन increase है लेकिन जो सबसे बड़ा increase है वो profit में है अच्छा profit increase है 2021 में अब तक का highest profit कमाया है 10,855 करोड का जो कि बहतरीन है शानदार है विपरो के बारे में देखे तो definitely current price इसके इंस्ट्रिक value से ज़्यादा ही है लेकिन long term में बेंक FD से कई गुना ज़्यादा return इसने कमा कर दिया है हलाकि dividend उतना attractive पे नहीं करता है खरीदने का अभी भी सही मौका अपने all time highs पर बैठे होने के बावजुद इसका P.E. ratio 33 जबकि sector P.E. 38 है तो भाई या उतना महंका अभी भी नहीं है 31% एनालिस्ट खरीदने की बात यहाँ पर कर रहे है विपरो में शेयर होल्डिंग की मैं बात करूँ तो देखे लोगों के पास पबलिक के पास कुछ खास कॉंटिटी नहीं है यहाँ पर भले ही आपको रिटेल और अधर्स के पास साड़े ग्यारा परसंट की होल्डिंग देखने को मिली है लेकिन जो कोर रिटेलर्स है मतलब आप और हमारे जैसे लोग उनके पास सिर्फ 6.5% की ही होल्डिंग है Other Parties और बड़ी बड़ी पार्टी से उनके पास तकरीबट 8.95% की होल्डिंग है बड़ी होल्डिंग Virtual Fund के पास है Domestic के पास है Promoter सबसे जादा होल्डिंग लेकर बैटे हैं जो बेचने को तयान नहीं और ना ही बेचे इंते हुए आपको आने वाले जिनों में भी नजर आएंगे विप्रो को लेकर मैं यही कहूँगा कि देखो विप्रो कुछ शेर्स हमेशा ऐसे होते हैं पोटफोलियो में जहां पर आप शॉट टर्म का गेम खेलते हैं जहां पर आप ट्रेडिंग करते हैं लेकिन कुछ शेर्स ऐसे होते हैं जहां पर आप ट्रेडिंग नहीं बलके इन्वेस्टमेंट करते हैं लॉंग टर्म का परस्पेक्टिव लेके चलते हैं तीन चार साल के लिए आप यहां पर यह मान के चलते हैं आपका पैसा यहां पर सेफ भी रहेगा और आपको बढ़िया रिटन भी यहां पर मिलेगा और विप्रो उन्हीं में से एक शेर है पिछले एक डेड़ साल से मैं विडियो के विडियो बना रहा हूं ऐसा नहीं कि जब तेजी आई तभी मैं आपको बता रहा हूं अगर आप टुकडो में करो ठीक है अपने all time highs पर बैठा हुआ है तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको 100 शर खरीदने आपने 100 के 100 शर अभी के अभी खरीद लिए यहां पर आप अगर 100 खरीदने 25 खरीदो 15-20 रुपए की गिरावट है और quantity आट कर लो यहां पर और long term का game खेलो भी प धा हुआ है यह दस साल में देखे तो भाई सबसे जाधा है यह बहुत जाधा है और विपरो हमेशा यह चीज करता है कि जब भी share price उसकी बहुत जाधा बढ़ जाती है तो या तो वह bonus अनांस करता है या split कर देता है जिसकी वजह से इसके share price भी control में आजाते है और जो यह शेयर स्प्लिट भी हुआ है और सबसे जादा फाइदा उसी जगे पर हुआ है यहां पर आप देखे उननीस सत्रा दस दोहजार पांच दोहजार चार जब देखो तब यह स्प्लिट हुआ है बोनस मिला है यहां पर वीप्रो में मेरे हिसाब से बने रहना चाहिए इस शेयर को कभी भी नहीं बेचना चाहिए देखे आई टी कंपनियां आने वाले समय में में भी बहुत जादा फोकस में रहने वाली है समय के साथ सा टेकनलोजी और जादा बहतर होगी और जादा इवाल्व होगी और ऐसे में जो कंपनियां इस सेक्टर में अपना वर्चस्व बनाए रखेगी उस कंपनी को सबसे जादा फाइदा देखने को मिलेगा आपको और वीप्रो मेरे हिसाब से बहतरीन कंपनी है यहां पर अभ इन तीनों के उपर आप चाहें तो फोकस कर सकते हैं खासा कि अभी जो इनफोसिस में जो पूरा मामला चल रहा है सरकार और इनफोसिस का उसमें अगर थोड़ी सी भी गिरावड आती है शेयर में तो वह खरीदारी के मौक्यों के पैनिक में आकर बेचने की यहां पर जरू सब्सक्राइब करें और विपरो के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लेकर बता सकते हैं थैंक यू